आतंकी संगठन SIMI और PFI ने तमाम बार इस देश में दहशत फैलाई, जिस कारण इन दोनों की ही संगठनों को बैन कर दिया गया। लेकिन ये नाम एक बार फिर से चर्चाओं में है। इन दोनों आतंकी संगठनों का एक ही मकसद था और वो था देश में दहशतगर्दी के जरिए इस्लाम का राज कायम करना, क्योंकि इनका आका पाकिस्तान है और ये अपने गंदे दिमाग में गजवाए हिंद का सपना पाले बैठे हैं। लेकिन ये लोग एक बार फिर से उठ खड़े हुए हैं SIMI को जिंदा करने के लिए। इन लोगों ने Supreme court में याचिका दायर की है कि SIMI से प्रतिबंध को हटा लिया जाए, लेकिन केंद्र सरकार ने Supreme court को साफ शब्दों में इनकार कर दिया कि इस संगठन से बैन नहीं हटाया जाएगा। इन आतंकियों का ऐसा मानना था कि Supreme court में ये लोग अपने आतंकी चेहरे पर एक सामाजिकता का मुखौटा लगाकर उसकी आंखों में धूल झोंक सकते हैं, लेकिन इनकी कोई भी दलील नहीं चल पाई। जय श्री राम, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर और आप देखना शुरू कर चुके हैं कैपिटल टीवी का special show third eye. SIMI यानी Student Islamic Movement of India का गठन उनतालीस साल पहले अप्रैल 1977 को किया गया था। इसका फाउंडर प्रेसिडेंट मोहम्मद अहमदुल्ला सिद्दीकी था, लेकिन माना जाता है कि इसकी शुरुआत काफी पहले हो चुकी थी। 1956 में बने प्रतिबंधित संगठन जमात इस्लामी को ही नया रूप देकर SIMI की शुरुआत की गई थी और जब SIMI का खात्मा हो गया तो इन आतंक के आकाओं ने PFI के नाम से अपना जहर दोबारा से उगलना शुरू कर दिया। PFI के कब्जे से हिंदुस्तान को दो हज़ार सैंतालीस तक इस्लामिक देश बनाने के डॉक्यूमेंट्स मिल चुके हैं। देश में जितनी देश विरोधी गतिविधियों को अंजाम दिया गया, ज्यादातर में इन दोनों का ही हाथ मिला। लेकिन इस मामले में ट्विस्ट उस वक्त आया जब SIMI से प्रतिबंध को हटाने के लिए Supreme court का दरवाजा खटखटाया गया। Supreme court में याचिका दायर की गई कि इस प्रतिबंध को हटा लिया जाए, जिस पर सरकार ने कोर्ट में अपना जवाब दाखिल कर यह साफ कर दिया है कि किसी भी सूरत में प्रतिबंध नहीं हटाया जाएगा। केंद्र सरकार ने SIMI पर अपने लगातार आठवें प्रतिबंध को सही ठहराते हुए Supreme court में जवाबी हलफनामा दाखिल किया। इसके साथ ही केंद्र ने SIMI को गैर कानूनी संगठन करार दिया। केंद्र ने Supreme court से कहा कि कोई भी संगठन जिसका उद्देश्य भारत में इस्लामी शासन स्थापित करना है, उसे अस्तित्व में रहने की इजाजत नहीं दी जा सकती। उन्हें हमारे धर्मनिरपेक्ष समाज में कायम रखने की मंजूरी नहीं दी जानी चाहिए। केंद्र ने SIMI पर प्रतिबंध को चुनौती देने वाली याचिका से संबंधित एक हलफनामा दायर किया है। हलफनामे पर न्यायमूर्ति संजय किशन कौल की अगुवाई वाली पीठ ने विचार किया। SIMI के पूर्व सदस्य ने याचिका दाखिल करते हुए गैर कानूनी गतिविधि अधिनियम यूएपीए के तहत गठित एक न्यायाधिकरण के 2019 के प्रतिबंध के आदेश को चुनौती दी है। केंद्र ने अपने हलफनामे में आरोप लगाया कि SIMI का मकसद देश के कानूनों के विपरीत है, क्योंकि संगठन का उद्देश्य इस्लाम के प्रचार में छात्रों और युवाओं को जुटाना और जिहाद के लिए समर्थन हासिल करना है। केंद्र ने इस बात पर जोर दिया कि कई सालों तक प्रतिबंधित रहने के बावजूद सीबी SIMI विभिन्न फ्रंट संगठनों के माध्यम से गैर कानूनी गतिविधियों में शामिल रहा है, इसलिए एक नया प्रतिबंध जारी किया गया। केंद्र ने अपने हलफनामे में कहा, एक छोटे समय को छोड़ दिया जाए तो 27 सितंबर 2001 से प्रतिबंधित होने के बावजूद SIMI के कार्यकर्ता आपस में मिलते रहे हैं, बैठक करते रहे हैं, षड्यंत्र करते रहे हैं, हथियार और गोला बारूद हासिल कर रहे हैं और ऐसी गतिविधियों में लिप्त हैं जो विघटनकारी हैं और भारत की संप्रभुता और भारत की क्षेत्रीय अखंडता को खतरे में डालती हैं। SIMI कार्यकर्ता अन्य देशों में स्थित SIMI के सहयोगियों और आकाओं के नियमित संपर्क में हैं और इनकी कार्रवाई देश में शांति और सांप्रदायिक सद्भाव को बाधित करने में सक्षम है। केंद्र ने कहा, SIMI के घोषित उद्देश्य हमारे देश के कानूनों के खिलाफ हैं। विशेष रूप से भारत में इस्लामिक शासन स्थापित करने के उनके मकसद को किसी भी परिस्थिति में जीवित रहने की इजाजत नहीं दी जा सकती। ये कहते हुए कि 2001 के बाद से लगातार निर्देश के बावजूद SIMI का अस्तित्व बना हुआ है। सरकार ने बताया कि तीन दर्जन से ज्यादा फ्रंट संगठनों के माध्यम से SIMI अपनी गैरकानूनी गतिविधियों को अंजाम दे रहा था और इसलिए 2019 में SIMI पर पांच साल के प्रतिबंध का आदेश जारी किया गया था। ये अलग-अलग नामों से कई राज्यों में फिर से इकट्ठा हुए थे। केंद्र ने कहा, तीन दर्जन से ज्यादा अन्य फ्रंट संगठन के माध्यम से SIMI को जारी रखा जा रहा है। ये फ्रंट संगठन विभिन्न गतिविधियों में SIMI की मदद करते हैं, जिसमें धन संग्रह, साहित्य का प्रसार, कैडर का पुनर्गठन आदि शामिल हैं। केंद्र ने SIMI को गैरकानूनी संगठन बताते हुए Supreme Court से अपील की कि समूह पर प्रतिबंध लगाने के उनके फैसले को चुनौती देने वाली याचिका को खारिज कर दिया जाए। गौरतलब है कि 27 सितंबर 2001 को केंद्र की तत्कालिक राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन सरकार ने यूएपीए 1967 के तहत भारत के छात्र इस्लामी आंदोलन पर अपनी राष्ट्र विरोधी और अस्थिर करने वाली गतिविधियों के लिए प्रतिबंध लगाने की घोषणा की थी। सरकार ने ये क्यों कहा कि ये बैन होने के बाद भी अस्तित्व में है, उसकी भी कहानी सुनिए। 2002 में संगठन पर प्रतिबंध लगने के बाद SIMI ने अपने मूवमेंट को चलाने के लिए एक नए संगठन का नकाब पहना। इस संगठन का नाम है इंडियन मुजाहिदीन। इंडियन मुजाहिदीन पर देश में कई जगह विस्फोट कराने का आरोप है। साथ ही कहा जाता है कि आईएम के सभी संगठित संगठन स्लीपिंग मॉड्यूल की तरह काम करते हैं। इसके हजारों लाखों स्लीपर सेल आज भी देश के अलग-अलग हिस्सों में रहकर अपने मंसूबों को कामयाब करने में लगे हैं। खबरें तो यहां तक आई कि करीब 10 साल पहले पाकिस्तान से कुछ लोग क्रिकेट मैच देखने के बहाने टूरिस्ट वीजा लेकर भारत आए, लेकिन इसके बाद उनके वापस जाने के बारे में कोई जानकारी नहीं मिली। ऐसे लोगों की संख्या करीब 400 के आसपास है। कहा जाता है कि ये सुनियोजित तरीके से इन लोगों को SIMI ज्वाइन कराने के लिए पाकिस्तान से हिंदुस्तान लाया गया था। इस आतंकी संगठन को बैन करने के साथ-साथ केंद्र सरकार अब तक बावन संगठनों को बैन कर चुकी है। SIMI के बैन के बाद इन आतंकियों ने PFI नाम से अपना आतंक शुरू किया, लेकिन जैसी इनकी हरकतें थी उससे इन्हें पता था कि इस पर भी बैन लगेगा, इसलिए लोग पहले से ही तैयारी में जुटे थे फिर से SIMI को जिंदा करने के लिए। हालांकि दावा ऐसा भी किया जा रहा है कि कर्नाटक के तटीय इलाकों से एक बार फिर से PFI को जिंदा किया जा रहा है। इन आतंकियों का ऐसा मानना था कि कानूनी दांवपेच में फंसाकर ये लोग अपने मंसूबों में कामयाब हो सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सका, क्योंकि इस देश में गजवाए हिंद का सपना लेकर जो लोग पैदा होंगे उन्हें माकूल जवाब दिया जाएगा। SIMI और PFI एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, लेकिन अब इनमें से कोई भी जिंदा नहीं हो पाएगा। इस बात को दिमाग में बिठा लेना चाहिए। थर्ड आई में आज के लिए इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नए मुद्दे के साथ। तब तक देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।